टिम इंडिया के स्टार क्रिकेटर मोहमद शमी और उनकी पतनी हसीन जहां के बीच विवाद अब सुलजता हुआ दिखाई पड़ रहा है आपको बता दें कि हाल ही में शमी की पतनी हसीन जहां मोहमद शमी के पैत्रिक आवाज पहुँची थी और वहाँ पहुचकर उन्होंने पंचायत से शमी और उनके बीच के रिष्टों को फिर से सुलजाने की बात कही थी लेकिन उसके बाद अब खबरे ये आ रही है कि मोहमद शमी बात करने के लिए राजी हो गए है और वो 14 मई को अपने गाउं पहुचेंगे जहां पर पंचायत के मताबिक हसीन जहां और मोहमद शमी आपस में बात करेंगे और उसके बाद इस मसले को सुलजाएंगे अब ये देखना वाकई में दिल्चस्प होगा कि क्या मोहमद शमी और हसीन जहां के बीच मसला सुलज़ता है वैसे आपको बता दे कि शमी की और हसीन जहां दोनों की प्यारी उनके बिजियारानी बेबो की हालत हाल ही में खराब हो गई थी क्योंकि उनको वहां का मौसम और वो उनके परिचित थे लेकिन उसके बाद अब शमी का ये फैसला आना उनकी बच्ची के लिए काफी रहत की खबर ला रहा है नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स ट्रेस की रिपोर्ट